अब हमें equation देखकर हमें case पहचाना है तो हमारे बास चार case पॉलेट case 1 क्या है जनाब 00xx case 2 क्या है 00 y axis case 3 क्या है h, x axis case 4 क्या है h, y axis equation देखकर आप axis भी बता सकते हैं और आप vertex भी बता सकते हैं जैसे मिशाल के तौर के हमारे पास मौदूद है, असान सी question देता हुआ है y square is equal to 6x, तो जनाब चोटी family, equation के अंदर चोटी family, चोटी family किते लोगों की होती है लोगों चोटी family, लोगों होती है, चोटी family 00, बड़ी family लोगों होती है, क्या सी कहा है मैंने चोटी family 00, बड़ी family एक्सक्वाइब लोगों होगों होगा, कितना आप ताम़ा पर है लोगों है? 00, बात समाझद आप लोगों होगों है हमें पता है equation क्या होती है y-square is equal to comparison करेंगे तो फोर एक से compare होगा six six जनाब a कितना आएगा three upon अब जब a आ गया तो हम तमाम की तमाम values निकाल सकते हैं जैसे मिसाल के तौर पे मैं आपसे पूछू जनाब focus काएं हमने हैं हमें सबस्क्राइब सब्सक्राइब अब तो यह उत्क्राइब की लेंक होती है जनाम इसकी 4A होती है मैं आप से end points of letters victim पूछूँ तो क्या होते है A comma plus minus 2 तो सिर्फ फॉसरे value रखें क्या हो जाएगा ये 3 by 2 ये क्या हो जाएगा X plus 3 by 2 ये क्या हो जाएगा X minus 3 by 2 ये कितना हो जाएगा 4 into 3 by 2 तो कितना हो जाएगा 6 units ये क्या हो जाएगा 3 by 2 plus minus 2 comma 3 by 2 तो कितना बाएगा बिटा 3 by 2 plus minus अच्छा जी एक और example देखके Example है 2x square plus 5y is equal to हाँ चोटी family के बडी family चोटी family चोटी family 00 y पे square है x पे x पे square है तो कौन सा x जनाब ही हो जाएगा 00 पे और कौन सा x y x जनाब 00 और y axis की equation क्या होती है x square is equal to 4y तो इसको पहले ये बादी firm बनाना पड़ेगा कैसे बनेगी x square is equal to minus 5 by 2 y तो जनाब इस compare करेंगे तो क्या हो जाएगा 4 एक इतना हाएगा minus 5 by 2 जो बटा a कितना आएगा minus 5 by a अब मैं आपसे क्या क्या मांग रहा हूँ मैं जनाब focus मांगा focus क्या होगा 0 कमाए हमें क्या मांगा directrix मांगा directrix क्या होगी y plus a is equal to y x सकता ना बटा चीक है letters rectum क्या होगी y minus a is equal to letters rectum क्या होगी mod 4 और end points of letters rectum ये क्या होगे plus minus 2 पामाई जनाब सिर्फ क्या करना है आपको a की जगा पर value put जनाब ये क्या होगेगा y minus 5 by 80 ये क्या होगेगा y plus 5 by 80 जनाब ये कितना होगेगा mod 4 a a कितना है minus 5 by 8 ये इतना होगेगा जनाब जनाब 5 by 2 जनाब जनाब 5 by 2 positive जनाब ये कितना होगेगा plus minus 2 a a कितना है जनाब minus 5 by 8 1 तो कितना होगेगा भेटाहरी जनाब जनाब 9 by 4 कॉमा 12 by 4 अहना done 2 बिसिक कैसिस kunna हम है देख लिए 00 और x axis जरिरो जरिरो y axis जरिरो जनाब प्रॉब्लम कहां आती है केस 3 में और केस 4 तो जनाब इसकी जगाणा में आपको सब्सक्राइब केस 3 की अगर हम बात करें तो केस 3 की कुशन क्या होगी य माइनस के का होल स्कॉर है इसको अगर हम सिंप्लिफाइब करें तो जनाब अगर हम कंपैरिशन करें तो हम यह कह सकते हैं कि प्रॉफिशन्ट ऑफ य किसके बरापर है और जनाब हम कह सकते हैं कि प्रॉफिशन्ट ऑफ य किसके बरापर है वह तो बता दिया हमने प्रॉफिशन्ट ऑफ एक्स किसके बरापर है और अगर हम बात करें इस तो इसके बरापर आ रहा है के सब्सक्राबर है कि इसके बरापर रहा ही कि चनाब हम इसको कि इसके बरापर होगा सब्सक्राइव के अधर चाहें हैं किसके पराझाबर होगा यह तीम चीजा याद रख ले तो आप बड़े अरहां से इसी भी हुशन को उसको चॉप कर सकते हैं तर दोगों से बड़ी ओर डदीस्पाली करते है चील sagte फ्रेक्ट के फ्रेइसरा आपके साने निचि advisor तो अप दो लोगों की छोटी फैमली है और दो से ज्याला बड़ी तो जब बड़ी फैमली, तो कॉंसा? X कुसी फैमली है क्भाइ, छोटी फैमली जीलो जीलो, बड़ी फैमली एटकुर 개 पे स्क्वार है X ए, EX पे स्क्वार होगा तो Bidda HK और X X इसके बार होगी कौनसे केस की बार होरी है Case 3 की बार 2K बढ़ावर है किसके minus coefficient of Y minus coefficient of Y का मतब है minus Bidda K कितना है 3 4 इसके बढ़ावर है minus coefficient of X Bidda ये कितना हाजाएगो पूर एएच किसके बराबर एप पॉंस्टेंट माइनस प्रेस्ट तो पॉंस्टेंट कितना या जाना आप पहले एप पॉर एएच पॉंस्टेंट कितना याप ट्वेंटी जिए तो 23 – K का ωsफ़ार, मतलब किसका ωsफ़ार? 3 का ωsफ़ार. तो जनाम 23 मेंसे 9- ensuite 9 का हो जाएका? 14. 14 आजएगा, तो सवाल को बढ़ा से added सड़्ले हाँ, ऐस मैनसा लगा जाएगा है. अब कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा- 32. तो जनाम यह हो गया 8x, हमें वैल्यू किसकी चाहिए, x ली, 8 इदर मल्टिकला है और आधर जाकर, x कितना है बिटा, माइनस 2, अब आप से जो चाहिए मांगा जाए, आप से जो चाहिए मांगा, जनाम फोकस क्या था, अब इसको भी याद रखने का बड़ा असान परिये था, x-axis के हिसाब से आपको याद रहना चाहिए, कितना था, a, 0, पैरेट्टिक्स किती थी जनाम, x लेटस रेक्टम क्या थी जनाम, x माइनस थी, जनाम, हाँ, लेटस रेक्टम की लेंध क्या थी, जनाम, लेंध को हमेशा ओरे रहेगी, तो पैरा बाब को क्योंना चाहिए उठाकर लेंध को उतनी ही रहेगी, चीक है जित, और क्या बुचा रहा था, 10 points of lettuce rectum, तो क्या थे जनाम, a, plus minus 2, तो अब यहाद रखने का तरीका क्या है, कि वर्टेक्स कहां चला रहे हो, h, तो अगर आपको याद है, कि point में हमने h क्या क्या था, add क्या था, और equation में h क्या क्या था, हमने minus क्या, इपटाई क्या लिखा जाएगा, a plus h, यह क्या रिखा जाएगा, equation है, minus h, equation है, minus h, point है, less h, less k, तो इस तरह याद करना असान होता है, तो इशार होके साब किस तरीके से याद रखने कि मुश्किल का है, तो अब value put करते हैं जाना, a कितना है, 2, h कितना है, minus 4, k कितना है, जाना, 3, तो कितना हो जाएगा, जाना हो जाना जी, minus 2, ये कितना हो जाएगा, x minus minus 4, plus 2 is equal to 3, खोड़ जाना, x plus 6 is equal to 3, जाना, b crochet, x minus minus 4, minus 2 is equal to 3, जाना, एक बार प्लस के साथ और एक बार माइनस के साथ तो जिस तरीपे से केस थ्री में हमने क्या किया था यह हम दे निकाल लिए यह बिलकुल ऐसे ही केस पोर की भी जुगाऊए बनेंगे केस पोर क्या होता है पिटा हम भी क्या होता है एकस माइनस एकस का होल स्कॉर है इस एकवल तो फूर एक वाय माइनस के तो यहांपर क्या बनेगा 2h is equal to minus coefficient of x 4a किसके बराबर बनेगा minus coefficient of y और जनाब 4a अब x तो नहीं आएगा किया आएगा 4a किया बनेगा constant minus h square जनाब यह जो गार आपकी से लेगी के स्कोर में अल्हुंद लिल्ला फेराबरा का लेक्चर हमने पतम किया तर इंशाओला हम लोग एलिप्स और हाइपरगोला की दूरी पड़ेंगे तर इंशाओला हम लोगोंने